नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel H B F corner में आपका स्वागत है। आज हम आपसे आयुर्वेद के अनुपम खजाने कस्तूरी हल्दी के बारे में बात करेंगे। कस्तूरी हल्दी को हिंदी में जंगली हल्दी और अम्बा हल्दी के नाम से भी जाना जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम कुरुकुमा एरोमेटिका है। अंग्रेजी में कस्तूरी हल्दी को wild Turmeric कहा जाता है। कस्तूरी हल्दी को दक्षिणी एशिया और उसके आसपास के क्षेत्रों में कॉस्मेटिक हर्बल के रूप में उपयोग में लिया जाता है। अधिकतर भारतीय घरों में महिलाएं रसोई में इस्तेमाल होने वाली हल्दी को ही अपने face pack में उपयोग में लेती है, परंतु कॉस्मेटिक उत्पादों के लिए कस्तूरी हल्दी को ही उपयोग में लिया जाना चाहिए। रसोई में इस्तेमाल होने वाली हल्दी की तुलना में कस्तूरी हल्दी बहुत अधिक प्रभावी है। इसमें एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। कस्तूरी हल्दी से सुंदरता पाने की मान्यता भारत में सदियों से प्रचलित है। भारतीय विवाह हल्दी की रस्म के साथ ही शुरू होते हैं। हल्दी से त्वचा को सुंदरता प्राप्त होती है। कस्तूरी हल्दी सुंदरता बढ़ाने का बेजोड़ आयुर्वेदिक खजाना है। आज हम इसके अनेक लाभों पर चर्चा करेंगे। शहद में एक पिंच कस्तूरी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से त्वचा का सनटैन दूर हो जाता है। कस्तूरी हल्दी स्किन कैंसर को भी होने से रोकती है। पानी में मिलाकर कस्तूरी हल्दी को चेहरे पर लगाने से तथा कुछ दिन तक इस प्रयोग को लगातार करने से चेहरे के दाग हट जाते हैं। कस्तूरी हल्दी को नींबू के रस और दूध में मिलाकर लगाने से चेहरे का गोरापन बढ़ता है। कस्तूरी हल्दी के त्वचा पर अनेक फायदे हैं। एक टीस्पून दही में आधा टीस्पून कस्तूरी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाएं और 10 मिनट बाद धो लें। गर्मियों में ये face pack त्वचा में चमक लाता है। तुलसी की पत्तियों को पीसकर कस्तूरी हल्दी मिलाकर सप्ताह में दो बार चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। ऑलिव ऑयल में कस्तूरी हल्दी मिलाकर होठों पर लगाने से होठों का कालापन दूर हो जाता है।
एक टीस्पून बेसन में आधा टीस्पून कस्तूरी हल्दी और एक टीस्पून दूध मिलाकर face pack बना लें। इसे 10 मिनट तक चेहरे पर लगाएं। यह face pack सन टैन दूर करता है। कस्तूरी हल्दी चेहरे की गंदगी को हटाती है, चेहरे की इम्प्योरिटीज़ को दूर करती है। यदि चेहरे पर कोई कट लग जाता है तो भी वह हल्दी के एंटीसेप्टिक गुणों की वजह से जल्दी भर जाता है। रसोई में पाई जाने वाली हल्दी चेहरे को पीला कर देती है, परंतु कस्तूरी हल्दी चेहरे को पीला नहीं करती, बल्कि उसे क्लियर, लाइट और ब्राइट बनाती है। कस्तूरी हल्दी के अनगिनत फ़ायदे जानने के बाद में आशा है आप अपने चेहरे की सुंदरता बढ़ाने के लिए रेगुलर रसोई वाली हल्दी के स्थान पर कस्तूरी हल्दी का प्रयोग करेंगे और इसके बहुसंख्यक फ़ायदों का उपयोग लेंगे। धन्यवाद।